गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों गुड मॉर्निंग। बच्चों आज के सेशन में हम लोग बात करने जा रहे हैं रेस्पिरेशन, सेलुलर रेस्पिरेशन का टॉप हंड्रेड क्वेश्चन जो पीएमटी एग्जाम में पूछने जा रहा है, या आप कहो कि पीएमटी एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन लड़ने का एकदम श्योर शॉट गारंटी। तो बच्चों हम लोग बिना देर किए हुए, बिना देर किए हुए सबसे पहला क्वेश्चन पे आते हैं सेलुलर रेस्पिरेशन का। और उसमें जो मैं बात करूँ तो उसमें क्या है, सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे है वो क्या बता रहा है, which of the metabolites is common to respiration, respiratory mediated breakdown of fat, carbohydrate and protein. क्या बोल रहा है कि फैट का ब्रेकडाउन हो या कार्बोहाइड्रेट का ब्रेकडाउन हो या प्रोटीन का ब्रेकडाउन हो, कॉमन सबस्ट्रेट चाहिए। मतलब फैट का ब्रेकडाउन हो तो भी वो मिलेगा, कार्बोहाइड्रेट का अगर ब्रेकडाउन की बात करें तो भी वो मिल रहा होगा, और प्रोटीन की बात करें तो भी मिलेगा। तो इसका आंसर क्या जाएगा, एसिटाइल कोएंजाइम ए। आप कहोगे सर कैसे इसका आंसर आप इसने एसिटाइल कोएंजाइम ए क्यों किए? तो बच्चों जो हम लोग का फूड होता है ना, फूड, तो हम लोग जो फूड खाते हैं, फूड में मेनली तीन चीज़ होता है। एक होता है प्रोटीन, दूसरा जो हम लोग बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट हम लोग खाते हैं, और तीसरा जो हम लोग बात करते हैं किसका, फैट का या लिपिड जो हम लोग बोलते हैं। आपको बता दूं ये प्रोटीन जब हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में जाता है तो सबसे पहले एमिनो एसिड पे टूटता है, बोले तो यूनिट में टूट जाता है। ये जो कार्बोहाइड्रेट है, ये कार्बोहाइड्रेट की जो हम लोग बात करते हैं ये भी ब्रेकडाउन होता है और ये सिंपल शुगर में टूट जाता है, सिंपल शुगर में टूट जाता है। और ये जो फैट है, फैट तो वो जिससे बना होता है, फैट की जो हम लोग बात करें तो फैट किससे बना होता है, तो glycerol plus fatty acid. Fat की जो हम लोग बात करते हैं ये किस में टूटता है, तो ग्लिसरॉल प्लस फैटी एसिड में टूट जाता है। बच्चों जो सिंपल कार्बोहाइड्रेट की हम लोग बात करें तो कार्बोहाइड्रेट का जो ब्रेकडाउन होता है तो सबसे पहला प्रोसेस होता है ग्लाइकोलाइसिस, ग्लाइकोलाइसिस, और ग्लाइकोलाइसिस के बाद आता है लिंक रिएक्शन। तो ग्लाइकोलाइसिस में क्या होता है, ग्लूकोज से पायरुवेट बनता है और पायरुवेट से फिर बनता है एसिटाइल को एंजाइम में। पहले ग्लूकोज से क्या बनेगा?
पायरुवेट या पायरुविक एसिड भी बोलते हैं। और फिर यही बनता है एसिटाइल कोएंजाइम ए। ये जो एसिटाइल कोएंजाइम ए कार्बोहाइड्रेट के ब्रेकडाउन में तो आता ही है, अगर आप बीटा ऑक्सीडेशन करोगे फैट का तो भी एसिटाइल कोएंजाइम में आता है। और अगर हम लोग एमिनो एसिड की बात करें, इसका जब ब्रेकडाउन होता है तो एमिनो एसिड एक पायरुवेट बन के इंटर कर सकता है, दूसरा एसिटाइल कोएंजाइम ए, और तीसरा जो हम लोग बात करें क्रेब साइकिल में अल्फा कीटोग्लूटारेट जो होता है वहाँ पे इंटर कर सकता है। अगर गौर करके देखो तो प्रोटीन भी ब्रेकडाउन होकर एसिटाइल कोएंजाइम में बन जाता है, पायरुवेट या कार्बोहाइड्रेट की जो बात करें वो भी अल्टीमेटली एसिटाइल कोएंजाइम में बनता है, और ग्लिसरॉल प्लस फैटी एसिड भी एसिटाइल कोएंजाइम में बनता है। इसीलिए हम लोग इसका जो आंसर किए क्या किए, एसिटाइल कोएंजाइम ए इसका आंसर किए। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग जो यहाँ पे बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, बोल रहा है द थ्री बॉक्स, यहाँ पे the three box in this diagram, तो थ्री बॉक्स के बारे में जो बोल रहा है तो एक बॉक्स बोल रहा है ए, दूसरा बॉक्स इसके बारे में बता रहा है यहाँ पे, और तीसरा बॉक्स यहाँ पे बता रहा है। ये जो डायग्राम दिया है उसमें तीन बॉक्स है। रिप्रेजेंट यहाँ पे कह रहा है क्या, represent the three major biosynthetic pathway, नहीं बायोसिंथेटिक पाथवे को कर रहा है, इसका aerobic, A E R O bic, aerobic respiration का ये कर रहा है। फिर यहाँ बोल रहा है एरो रिप्रेजेंट नेट रिएक्टेंट और प्रोडक्ट, नहीं एरो ढेर सारा दिया हुआ है, एरो एक नंबर का यहाँ पे एरो दिया है, उसी तरह से दो नंबर, फिर तीन नंबर, इस तरह से ढेरों एरो है। यहाँ पूछ रहा है एरो नंबर फोर, चौथा नंबर एरो के बारे में पूछ रहा है, फिर आठवां नंबर पूछ रहा है, और फिर बारहवां नंबर एरो के बारे में पूछ रहा है। ये बारह, आठ और चार क्या बना रहा है, क्या बनेगा बच्चों? यहाँ पे जो बायोसिंथेटिक पाथवे के बारे में जो बात कर रहा है, और ये तीनों स्टेप में होना चाहिए, तीनों स्टेप में होना चाहिए। और यहाँ क्या दिया है, ग्लूकोज। तो अगर मैं पाथ ए को ग्लाइकोलाइसिस मान लूँ, ये लिंक रिएक्शन मान लूँ, और इसको क्रेब साइकिल कर लें, क्रेब साइकिल नहीं, तो तीनों में कॉमन क्या है? तो सबसे कॉमन यहाँ पे क्या होता है, एन ए डी एच, जो ग्लाइकोलाइसिस में भी बनता है, जो लिंक रिएक्शन में भी बनेगा, और जो क्रेब साइकिल में भी बनता है। तो आंसर क्या चला जाएगा, एन ए डी एच चला जाएगा। आप कह सकते हो सर एटीपी क्यों नहीं बोले? तो बच्चों ग्लाइकोलाइसिस में तो एटीपी बनता है, लेकिन लिंक रिएक्शन में डायरेक्टली एटीपी नहीं बनता है। क्रेब साइकिल में फिर जीटीपी का फॉर्मेशन होता है, तो वही जीटीपी एटीपी में कन्वर्ट हो जाता है, तो इसीलिए हम लोग एटीपी आंसर नहीं किए। तो उसी तरह से वाटर और एफ ए डी प्लस जो हम लोग बात करें, आंसर नहीं गया क्योंकि ये कॉमन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की जो हम लोग बात करें, थर्ड नंबर क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे सामने में है, लिखता है which of the metabolites is common to respiration Respiratory mediated carbohydrate and protein, मतलब कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन में कौन सा मेटाबोलाइट है, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन में कॉमन है। तो कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन का मेटाबोलाइट्स यहाँ पे क्या पूछ रहा है, कॉमन मेटाबोलाइट्स, कि दोनों में कॉमन कौन सा मेटाबोलाइट्स है बच्चों, तो ये पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे जो मेटाबोलाइट्स की बात करेंगे, दोनों में जो कॉमन की बात यहाँ पे कर रहा है, मेटाबोलाइट से रिलेटेड जो यहाँ पे बात कर रहा है, तो आपको बता दूँ आंसर क्या जाएगा, पायरुविक एसिड। क्यों? कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन दोनों के लिए बात कर रहे हैं, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन यहाँ पे दोनों के लिए बात कर रहे हैं, तो आंसर क्या बता रहा हूँ कि पायरुविक एसिड, यही आंसर जाएगा। कहोगे सर पायरुविक एसिड आंसर क्यों जाएगा, हम लोग जो बात कर रहे हैं पायरुविक एसिड का, तो ये आंसर क्यों जाएगा, पायरुविक एसिड की जो बात कर रहे हैं नहीं, तो पायरुविक एसिड और एसिटाइल कोएंजाइम ए जो होता है इंटरमीडिएट कंपाउंड होता है। पायरुविक एसिड और एसिटाइल कोएंजाइम ए क्या है, इंटरमीडिएट कंपाउंड है, और ये कब बनता है, produce during oxidation of all type of respiratory substrate, चाहे वो कार्बोहाइड्रेट की बात कर लें या हम लोग प्रोटीन की बात कर लें, तो उसमें क्या आता है, पायरुविक एसिड आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पे, तो नेक्स्ट में क्या है, यहाँ पे बोल रहा है which one of the following reaction is an example of oxidative decarboxylation. यहाँ पे पूछ रहा है एग्जाम्पल कि इनमें से कौन सा रिएक्शन है जो किसका एग्जाम्पल है, ऑक्सीडेटिव डी कार्बोक्सिलेशन का। तो बच्चों डी कार्बोक्सिलेशन की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो पायरुवेट डीहाइड्रोक्सिलेशन जो होता है, यहाँ पे जो हम लोग बात करें कि पायरुवेट, पायरुवेट डीकार्बोक्सिलेशन या pyruvate oxidation also known as link reaction, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, लिंक रिएक्शन। और वही लिंक रिएक्शन की जो हम लोग बात करते हैं, तो लिंक रिएक्शन में क्या होता है कि पायरुविक एसिड से एसिटाइल कोएंजाइम में बनता है। तो पायरुविक एसिड तीन कार्बन का कंपाउंड, एसिटाइल कोएंजाइम में दो कार्बन का कंपाउंड, तो तीन कार्बन से क्या होता है, दो कार्बन का कंपाउंड में कन्वर्जन होता है, तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है, कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है, और जैसे कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा तो हम लोग क्या बोलेंगे, डी कार्बोक्सिलेशन होता है। और जो यहाँ पे इंजाइम की बात करें, इंजाइम, तो इंजाइम क्या आएगा यहाँ पे, तो डी कार्बोक्सिलेशन कर रहा है, तो डी कार्बोक्सिलेज आएगा या डीहाइड्रोजिनेज आएगा, क्योंकि हाइड्रोजन भी निकलता है। तो रियल में यहाँ पे इंजाइम कॉम्प्लेक्स आता है। ये जो डी कार्बोक्सिलेशन की बात की है, तो जैसे अगर मैं ऑप्शन देखूँ तो conversion of succinate to fumarate तो गलत हो जाएगा, conversion of fumarate to malate गलत है, लेकिन पायरुवेट से एसिटाइल कोएंजाइम है, इसी को तो हम लोग बोलते हैं लिंक रिएक्शन, और यहाँ पे क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है, तो ये आंसर जाएगा। लेकिन अगला ऑप्शन चेक कर लेना चाहिए हम लोग को, conversion of citrate to isocitrate, तो ये भी गलत है। तो आंसर क्या गया? डी कार्बोक्सिलेशन का जो हम लोग बात करते हैं तो conversion of pyruvate to acetyl coenzyme बोले तो लिंक रिएक्शन जो कि डी कार्बोक्सिलेशन करवाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन की हम लोग बात करें तो उसमें बोल रहा है N A D acts as an electron acceptor in between. N A D की बात कर रहा है कि इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर का काम करेगा इसके बीच में, इसके बीच में ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर का काम करता है। तो बच्चों एन ए डी के बारे में बात कर रहा है तो यहाँ पे लिख रहा है फ्यूमेरिक से मेलिक एसिड में जब जाएगा, सक्सेनिक एसिड से फ्यूमेरिक एसिड में जाएगा, मेलिक एसिड से ऑक्सिलो एसिटिक एसिड में जाएगा और साइट्रिक से आइसोसाइट्रिक एसिड में जाएगा। बच्चों आपको पहले बता दूं कि आपको इस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए क्रेब्स साइकिल का अच्छा खासा ज्ञान होना जरूरी है। आपको क्रेब्स साइकिल याद होना चाहिए, नहीं आपको क्रेब्स साइकिल याद होना चाहिए, और क्रेब्स साइकिल याद रहेगा तभी जाकर आपको ये क्वेश्चन का आंसर आप कर पाओगे। ये जो क्वेश्चन है तभी आप आंसर कर पाओगे। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर एन ए डी है, तो एन ए डी तीन जगह इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है क्रेब्स साइकिल में। एक अगर मैं बात करूँ फर्स्ट स्टेप कहाँ पे करता है, तो आइसो साइट्रेट से ऑक्सिलो सक्सीनेट में, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जो निकलता है ये कौन लेता है, एन ए डी पकड़ता है। तो जरा देखो तो ऑप्शन में है क्या, आइसोसाइट्रेट और ऑक्सिलोसक्सीनेट। साइट्रिक एसिड से आइसोसाइट्रेट है लेकिन ऑक्सिलोसक्सीनेट नहीं है। अगर ये नहीं है तो यहाँ पे मैच नहीं कर रहा है। तो दूसरा तीन जगह मैंने बोला निकलता है, तो दूसरा N A D H two कहाँ निकलता है, तो एक निकलता है क्रेब्स साइकिल में अल्फा कीटो ग्लूटारेट से, अल्फा कीटो ग्लूटारेट से क्या बनता है, सक्सीनाइल कोएंजाइम ए। यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन निकलता है जिसको कौन पकड़ता है, एन ए डी प्लस पकड़ने का काम करता है ये इलेक्ट्रॉन को। ऑप्शन में चेक करो, यहाँ पे ऑप्शन में अगर देखें तो अल्फा कीटो ग्लूटारेट से सक्सीनाइल कोएंजाइम ए भी यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है। और तीसरा जो निकलता है, तीसरा, तीसरा जो एन ए डी निकलता है यहाँ पे इलेक्ट्रॉन लेने का जो काम करता है वो तीसरा क्या है, मैलेट या मेलिक एसिड जो हम लोग बोलते हैं। तो मेलेट से अगर हम लोग ऑक्सिलो सक्सीनेट या सॉरी ऑक्सिलो एसीटेट, सक्सीनेट नहीं, ऑक्सिलो एसीटेट की जो हम लोग बात करते हैं, उस समय भी यहाँ पे क्या होता है, इलेक्ट्रॉन निकलता है और एन ए डी पकड़ता है। तो ज़रा मैच करा के देखते हैं इसमें, तो इसमें मैच करा के देखो तो मैलेट से ऑक्सिलोसक्सीनेट, तो यही मैलेट मेलिक एसिड की बात कर रहा है, तो आंसर क्या चला गया सी। अगर ऑप्शन में ये दो रहता तो ये दोनों आंसर जाता, ये दोनों आंसर जाता।
नहीं तो ये चीज़ हो गया। तो क्रेब साइकिल में तीन ही जगह है जहाँ पे N A D H two बनता है या एन ए डी इलेक्ट्रॉन को पकड़ने का काम करता है। कहाँ कहाँ तीन जगह, ये तीनों आपके सामने लिखा हुआ है। और एक जगह और है जो इलेक्ट्रॉन निकलता है जहाँ पे लेकिन एफ ए डी पकड़ता है। एफ ए डी कहाँ पकड़ता है? सक्सीनेट से जब फ्यूमेरेट में जाता है, सक्सीनेट से जब फ्यूमेरेट में इलेक्ट्रॉन जाता है तो वहीं पे एफ ए डी पकड़ने का काम करता है। नहीं तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन की हम लोग बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पे है, छठा नंबर क्वेश्चन जो हम लोग बात करने जा रहे हैं बच्चों, तो सिक्स नंबर क्वेश्चन में क्या लिख रहा है? The process by which ATP is produce in the inner membrane. Inner membrane की बात कर रहा है, inner membrane of mitochondria. Mitochondria का इनर मेम्ब्रेन में एटीपी पूछ रहा है, नहीं, लेकिन उसका प्रोसेस के बारे में बात कर रहा है। फिर लिख रहा है the electron transport system transfer proton from, transfer proton from inner compartment of the outer as a proton flow back to in inner compartment. नहीं, और फिर लिख रहा है यहाँ the energy of their movement is use to add phosphate to ADP form ATP. ADP से एटीपी का बनाना है। तो यहाँ पे सिंपल सा चीज़ है, इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है, कीमियोस्मोसिस, दूसरा दिया है फास्फोराइलेशन, ग्लाइकोलाइसिस और फर्मेंटेशन। तो देखो दो आंसर तो यहाँ पे नहीं जाएगा, ग्लाइकोलाइसिस भी नहीं जाएगा और फर्मेंटेशन भी नहीं जाएगा। अब बच गया दो, फास्फोराइलेशन मतलब होता है एटीपी का प्रोडक्शन, लेकिन ये फास्फोराइलेशन जो होता है ना, ये तीन तरह का होता है। फास्फोराइलेशन तीन तरह का होता है। अगर लाइट के प्रेजेंस में हो तो फोटोफास्फोराइलेशन कहलाता है। अगर ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन के कारण हो तो इसको हम लोग ऑक्सीडेटिव फास्फोराइलेशन भी बोल सकते हैं, नहीं। और एक होता है अगर सबस्ट्रेट, कोई सबस्ट्रेट टूट के एटीपी बना रहा हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सबस्ट्रेट लेवल फास्फोराइलेशन बोल देते हैं। तो फास्फोराइलेशन तीन तरह का है बच्चों। जो ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन से होके बनता है, तो वहाँ पे यहाँ पे जो बोल रहा है प्रोटॉन ग्रेडियंट की ये बात कर रहा है, ये प्रोटॉन ग्रेडियंट की बात कर रहा है, फ्लो की बात कर रहा है, तो वहाँ पे केमिकल होगा और प्लस ऑस्मोसिस से होगा। तो आंसर क्या जाएगा, कीमियो ऑस्मोसिस। कीमियो ऑस्मोसिस यहाँ पे आंसर चला जाता है। नहीं तो कीमियो ऑस्मोसिस क्या होता है, कीमियो ऑस्मोसिस की जो बात करें, कीमियो ऑस्मोसिस, यहाँ पे कीमो ऑस्मोसिस भी हम लोग इसको बोलते हैं, कीमियो ऑस्मोसिस की जो बात करें तो ये क्या है, is the movement of, movement of ion या आयंस लिखते हैं across a semi permeable membrane. लेकिन इसमें एक चीज़ और है, डाउन देयर क्या इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट, नहीं इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट, तो इसी को कीमियोस्मोसिस कहता है, कीमियोस्मोसिस बोलता है। तो यहाँ पे क्लियर कट बोल रहा था कि ये जो मूवमेंट की बात कर रहा है, नहीं तो वो कैसा था, एटीपी जो यहाँ पे बन रहा था इनर मेम्ब्रेन में दे रहा है, प्लस प्रोटॉन का मूवमेंट कह रहा है, और वो भी कहाँ, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के अक्रॉस, तो वो आंसर क्या जाएगा, कीमियोस्मोसिस यहाँ पे आंसर चला जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है biological oxidation in Krebs cycle involve, नहीं बायोलॉजिकल ऑक्सीडेशन कहाँ पे बोल रहा है, क्रेब्स साइकिल की बात कर रहा है। तो बच्चों जो क्रेब्स साइकिल में तभी इलेक्ट्रॉन मूव करता है जब वहाँ पे ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की हम लोग बात करते हैं, ऑक्सीजन रहेगा। आप लोग अच्छे से जानते हो एरोबिक रेस्पिरेशन होगा तभी ग्लाइकोलाइसिस से आगे जाता है, बोले तो link reaction, then Krebs cycle की हम लोग बात करते हैं। अगर, अगर ग्लाइकोलाइसिस ऑक्सीजन ना हो तो ग्लाइकोलाइसिस से आगे नहीं जाता है, ग्लाइकोलाइसिस से आगे नहीं जाता है। तो बायोलॉजिकल ऑक्सीडेशन की जो बात कर रहा है उसके लिए क्या चाहिए, ऑक्सीजन रिक्वायर्ड होता है, नहीं कंटिन्यूअसली ऑक्सीजन रिक्वायर्ड होता है, जो कहाँ मिलेगा, क्रेब्स साइकिल में। क्रेब्स साइकिल को ऑक्सीजन जरूरी होता है, क्यों, क्योंकि एसेंशियल होता है किस चीज़ का, फूड मटेरियल को ऑक्सीडाइज करने के लिए। ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ कि जो फूड मटेरियल ऑक्सीडाइज होगा, जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है, तो फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर यही ऑक्सीजन होता है, जो फाइनली इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, एक्सेप्ट करने का काम करता है बच्चों, एक्सेप्ट करने का काम करेगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन की हम लोग बात करें तो उस क्वेश्चन में लिखा है नेक्स्ट में, in which of the following reaction of glycolysis oxidation takes place. बोल रहा है कि कहाँ पे ऑक्सीडेशन होगा, ग्लाइकोलाइसिस का कौन सा रिएक्शन में ऑक्सीडेशन यहाँ पे होता है। तो बोल रहा है एक पहला ऑप्शन ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, नहीं तो ऑक्सीडेशन बोल रहा है। ऑक्सीडेशन क्या होता है, तो loss of electron. Loss of electron का मतलब कोई यहाँ पे इलेक्ट्रॉन पकड़ने वाला है, तो ग्लाइकोलाइसिस में जो इलेक्ट्रॉन पकड़ने वाला है तो कौन पकड़ेगा, तो N A D plus. N A D plus जो था वो इलेक्ट्रॉन को ले लेता है और इलेक्ट्रॉन को लेके एन ए डी एच बनाने का काम करेगा।
तो आपको क्या यहाँ पे याद रखना है कि कहाँ पे एन ए डी एच बन रहा है, ग्लाइकोलाइसिस में कहाँ पे एन ए डी एच बन रहा है। अगर आप ग्लाइकोलाइसिस के पूरे टेन रिएक्शन पे गौर करो, टेन रिएक्शन पे अगर आप गौर करोगे तो आपको पता चल जाएगा इसका आंसर। तो पहला तो आंसर जाएगा नहीं, वैसे तो दूसरा मुझे लग रहा है glyceraldehyde three phosphate <coughs> two one three bis phosphoglycerate जो बनता है, यहीं पे, यहीं पे क्या होता है, इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है बोले तो एन ए डी एच का फॉर्मेशन होता है। लेकिन आगे जो ऑप्शन पढ़े हम लोग one three di phosphoglycerate two three phosphoglycerate, यहाँ पे एटीपी बनेगा। टू फास्फोग्लिसरेट से फास्फोग्लिसरेट तो ये भी नहीं होगा। तो आंसर तो क्लिक हो गया, लेकिन आपको मैं बता दूं यहाँ पे अगर मैं रिएक्शन लिखूं तो यहाँ पे ग्लिसरल क्या है, ग्लिसरल डिहाइड थ्री फॉस्फो या phosphate, H A T phosphate नहीं, ग्लिसरल डिहाइड थ्री फॉस्फेट। और आप लोग को अच्छे से पता है ये दो होगा, तो हम लोग एक की पहले बात करते हैं, ऑटोमेटिक दो में वो बात हो जाएगा। यही ग्लिसरल डिहाइड थ्री फॉस्फेट से जो नेक्स्ट स्टेप में जाता है, जो नेक्स्ट स्टेप में जाता है, नहीं तो यहाँ पे जो स्टेप होता है तो आपको बता दूँ कि दो ठो पी आई यहाँ पे आके जुड़ जाता है फॉस्फेट, लेकिन यहीं पे, यहीं पे दो ठो एन ए डी प्लस जो है वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन लेके दो ठो एन ए डी एच का फॉर्मेशन करता है, प्लस एच प्लस बनता है। अगर ऐसा हुआ फॉस्फेट लिया तो पहले से क्या है तीन नंबर पे फॉस्फेट था, अब एक नंबर पे भी फॉस्फेट आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या बनेगा वन थ्री बाई या बीस, ज़्यादा अच्छा तो है बीस, बीस के जगह पे लोग बाई लिख देता है, डाई लिख देता है, बीस फॉस्फो, और क्या होगा इलेक्ट्रॉन दिया है तो यहाँ पे ग्लिसरेट, नहीं तो ये क्या बन गया वन थ्री बीस फास्फो ग्लिसरेट। तो वन थ्री बीस फास्फो ग्लिसरेट जो है, वन थ्री बीस फास्फो ग्लिसरेट बनाना है हमको, वन थ्री बीस फास्फो ग्लिसरेट यहाँ पे और ग्लिसरल थ्री फॉस्फेट से बन रहा है, तो यहीं पे क्या होता है इलेक्ट्रॉन निकलेगा, और वही जो इलेक्ट्रॉन निकला, इलेक्ट्रॉन निकला तो क्या हुआ, इस स्टेप का इसका ऑक्सीडेशन हो गया, इसका क्या हो गया ऑक्सीडेशन बोले तो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो गया। नेक्स्ट जो क्वेश्चन में हम लोग आए, नेक्स्ट क्वेश्चन की जो हम लोग बात करें बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो लिख रहा है, लिख बता रहा है the pyruvic acid form during glycolysis. Glycolysis में क्या बनता है, पायरुविक एसिड बनता है, is oxidise to C O two and H two O in a cycle call. नहीं, पायरुविक एसिड का ऑक्सीडेशन की यहाँ बात कर रहा है। तो पायरुविक एसिड सबसे पहले जो बना ग्लाइकोलाइसिस में वो लिंक रिएक्शन में आता है और बन जाता है एसिटाइल कोएंजाइम में, और एसिटाइल कोएंजाइम एक कंप्लीट ऑक्सीडेशन होता है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में। तो यहाँ पे एक स्टेप ऊपर जाके बात कर लिया पायरुविक एसिड का, तो आंसर क्या जाएगा, क्रेब साइकिल, जहाँ पे कंप्लीट ऑक्सीडेशन हो जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे लिख रहा है Krebs cycle takes place in, Krebs cycle कहाँ पे होगा? नहीं तो बच्चों जो क्रेब साइकिल है ये प्रॉपर्टी नॉर्मली माइटोकॉन्ड्रिया का है। माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में, माइटोकॉन्ड्रिया का जो मैट्रिक्स है वहीं पे क्या चलता है, क्रेब साइकिल चलता है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें बोलता है in which, in which one of the following do the two name refer to one and the same thing. नहीं, मतलब एक ही चीज़ का दो नाम यहाँ पे बोल रहा है। क्रेब साइकिल और केल्विन साइकिल तो गलत है, क्रेब साइकिल को हम लोग केल्विन साइकिल कभी बोल ही नहीं सकते हैं, या केल्विन को क्रेब नहीं बोल सकते हैं। Tricarboxylic acid cycle, tricarboxylic acid cycle और दूसरा बोल रहा है साइट्रिक एसिड साइकिल, तो ये दोनों क्रेब साइकिल का ही नाम है। क्रेब साइकिल को ही क्या बोलते हैं हम लोग, ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल या साइट्रिक एसिड साइकिल। तो आंसर तो यही होगा, लेकिन आगे चेक करते हैं। Citric acid cycle T Y C L E नहीं, एंड केल्विन साइकिल, तो फिर गलती कर दिया, केल्विन साइकिल गलती हो गया। और फिर tricarboxylic acid cycle and urea cycle गलत है, तो आंसर तो जाएगा क्या बी, क्योंकि क्रेब साइकिल जो है ना, क्रेब साइकिल का ढेरों नाम है, जैसे क्रेब साइकिल बोल दो, टीसीए साइकिल बोल दो, ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड उसी का full, uh, short form TCA full form में ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल या साइट्रिक एसिड साइकिल, तो ये सब क्रेब साइकिल का ही नाम है। तो आंसर चला गया यहाँ पे क्या बी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है लिख रहा है the overall goal of glycolysis, glycolysis का ओवरऑल गोल नहीं, दूसरा Krebs cycle and electron transport system in the form of. बच्चों गोल क्या है, रेस्पिरेशन जो करवा रहे हैं क्यों करवा रहे हैं, क्योंकि हम लोग को एटीपी मिल पाए, लेकिन एटीपी मिले तो ये बात तो दो गो में है, लेकिन एक में लिखा है स्मॉल स्टेप वाइज हो रहा है और ये लार्ज ऑक्सीडेशन रिएक्शन बोल रहा है, नहीं तो गारंटी है ये क्या होता है, रेस्पिरेशन की जो बात करते हैं ये स्लो प्रोसेस होता है और स्टेप बाय स्टेप ऑक्सीडेशन की हम लोग बात करते हैं। रेस्पिरेशन में जो ऑक्सीडेशन की बात करते हैं वो क्या होता है, step by step enzymatically control process होता है रेस्पिरेशन। तो स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे प्रोसेस की हम लोग बात करते हैं। नेक्स्ट जो यहाँ पे लिख रहा है the energy content in kilo calorie per gram of carbohydrate की बात कर रहा है, प्रोटीन की बात कर रहा है, नहीं, और ट्राइग्लिसरॉल मतलब लिपिड की बात कर रहा है, एनर्जी कंटेंट। बच्चों यहाँ पे जो बात करें कार्बोहाइड्रेट, तो कार्बोहाइड्रेट जो होता है।
अगर इसको बम कैलोरीमीटर में जलाओ या सीधा हम लोग फिजियोलॉजिकल वैल्यू बात करें, सेल के अंदर एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट जो होता है ना, एक gram carbohydrate four kilo calorie energy देगा, four, four kilo calorie energy दिया। एक ग्राम अगर हम लोग प्रोटीन की बात कर ले, प्रोटीन तो ये भी देता है फोर, सेम ही देता है, कार्बोहाइड्रेट के बराबर ही देता है। और ट्राइग्लिसरॉल की बात करें जो कि लिपिड है, लिपिड एक gram lipid more than twice energy देता है। तो अगर हम लोग कंपेयर करें इसको तो वन, ये अगर फोर को काट दें वन वन, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा अप्रॉक्स टू। तो आंसर तो आना चाहिए क्या, one is to one is to two. Answer क्या होना चाहिए, यहाँ पे जो आंसर करेंगे वन, रियल में आंसर क्या आना चाहिए, कार्बोहाइड्रेट का वन, प्रोटीन का भी वन, प्रोटीन का भी यहाँ पे क्या लिखेंगे वन, और then lipid का टू। तो जरा सा फिर से एक बार क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे क्या बोल रहा है, energy content kilo calorie carbohydrate protein respectively, respectively लगाया तो आंसर वन वन टू जाएगा, जो कि ऑप्शन में है नहीं, जो कि आपके ऑप्शन में है नहीं। तो यहाँ पे या तो ऑप्शन को करेक्ट कर लो, वन वन ये आंसर जाएगा तब ये इसको आंसर कर लेंगे, नहीं वन वन टू। और अगर रिस्पेक्टिवली ना लिखता तब हम सी आंसर कर देते, क्यों, क्योंकि यहाँ वन वन टू है लेकिन टू अलग बात है, आगे दे दिया, तो रिस्पेक्टिवली लिखा तो जिस अकॉर्डिंग लिखा हुआ उसी अकॉर्डिंग आपको आंसर करना है, आंसर तो वन वन टू यहाँ पे जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन की हम लोग बात करें, लिख रहा है क्वेश्चन में कि anaerobic respiration is also called as, anaerobic respiration को हम लोग और क्या बोल सकते हैं, anaerobic respiration just like fermentation, हम लोग क्या बोलेंगे, फर्मेंटेशन बोलते बच्चों। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है लिख रहा है कि the number of, the number of ATP produce when a molecule of glucose undergo fermentation, नहीं, a number of ATP produce, कितना एटीपी प्रोड्यूस होता है जब एक मॉलिक्यूल ग्लूकोज का क्या हो, फर्मेंटेशन हो। तो एटीपी का प्रोडक्शन पूछ रहा है। वैसे आपको बता दूं प्रोडक्शन तो होता है दो, ओवरऑल अगर बात करें तो, तो रियल में चार बनता है लेकिन दो यूज हो जाता है, तो ओवरऑल क्या है दो, लेकिन ऑप्शन में दो है ही नहीं, तो आंसर क्या जाएगा चार। यहाँ पे आंसर क्या चला जाएगा चार, क्योंकि दो ऑप्शन में आपको दिया नहीं है। अगर ऑप्शन में दो देता तो नेट की वो बात कर रहा था और यहाँ फॉर्मेशन की केवल ये बात कर लिया चार देके। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें बोल रहा है यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन में आपका क्या कि ग्लाइकोलाइसिस के बारे में बात कर रहा है कि टेक्स प्लेस इन माइटोकॉन्ड्रिया। पहला बोल रहा है ग्लाइकोलाइसिस कहाँ पे होगा, तो एक क्या लिख रहा है कि टेक्स प्लेस इन माइटोकॉन्ड्रिया। दूसरा क्या लिख रहा है प्रोड्यूस नो एटीपी, सबसे पहले तो ये गलत है, ये भी गलत है। तीसरा नंबर जो बोल रहा है has no connection with electron transport chain, connection तो है, ग्लाइकोलाइसिस में दो ठो जो एन ए डी एच टू बनता है या एन ए डी एच जो बनता है वो ई टी एस में जाके तीन ए टी पी देता है। तो ये है, अब तीन कट गया तो आंसर तो अब चौथा हम क्लिक कर देते हैं, चौथा, लेकिन एक बार देखते हैं यहाँ पे क्या है, reduces two molecule of N A D plus from every glucose molecule process. सही बात है, ये N A D, N A D plus का रिडक्शन हो जाता है, क्यों? क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन को गेन कर लेता है और इलेक्ट्रॉन गेन करके क्या बना देता है, एन ए डी एच जो बनाने का काम करता है बच्चों। नहीं तो आंसर तो यही जाएगा डी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन की बात करें उसमें है in Krebs cycle GTP is forming. Krebs cycle में बोल रहा है कि जीटीपी किसमें बनेगा, नहीं तो जीटीपी की बात कर रहा है, कहाँ पे बनेगा बच्चों। जीटीपी का जो बनना होता है वो सबस्ट्रेट लेवल फास्फोराइलेशन कहलाता है। वो क्या कहलाता है? सबस्ट्रेट लेवल फास्फोराइलेशन। सक्सीनेट से सक्सिनाइल कोएंजाइम ए जो बनता है, सक्सीनेट क्या बनेगा? सक्सिनाइल कोएंजाइम ए। तो यहीं पे, यहीं पे क्या बनता है, यहीं पे जी डी पी होता है, फॉस्फेट निकलता है यहाँ से और वो दोनों मिलके जी टी पी का फॉर्मेशन करता है। और ऐसा होना ये क्या कहलाता है? सबस्ट्रेट लेवल फास्फोराइलेशन, क्योंकि सबस्ट्रेट यहाँ पे क्या करता है? ब्रेकडाउन करता है, और सबस्ट्रेट ब्रेकडाउन करके तब एटीपी का फॉर्मेशन करता है, तो सबस्ट्रेट लेवल फास्फोराइलेशन कहलाता है। फिर नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, common example in glycolysis and pentose phosphate pathway, PPP pathway या हेक्सोज मोनोफॉस्फेट पाथवे के बारे में बोल रहा है कि ग्लाइकोलाइसिस और पेंटोज फॉस्फेट पाथवे में कॉमन एग्जाम्पल क्या है। तो दोनों हेक्सोकाइनेज है, दोनों क्या है? हेक्सोकाइनेज है, दोनों ग्लूकोज को ही तोड़ने का काम करेगा। नहीं तो वहाँ पे एंजाइम जो यूज़ होगा वो क्या होगा? हेक्सोकाइनेज एंजाइम यूज़ होता है। नहीं, नेक्स्ट जो क्वेश्चन की हम लोग बात करें तो उसमें क्या है, link enzyme in cellular respiration is, यहाँ पे link enzyme in cellular respiration की बात कर रहा है। नहीं तो सेलुलर रेस्पिरेशन में लिंकेज का एग्जाम्पल यहाँ पे पायरुवेट डिहाइड्रोजिनेज हो जाएगा, पायरुवेट डिहाइड्रोजिनेज होगा। एक्चुअल में क्या है, एसिटाइल कोएंजाइम ए जो बनेगा पायरुवेट से, जो एसिटाइल कोएंजाइम ए जो बनेगा वो कहाँ यूज हो जाता है? साइट्रिक एसिड साइकिल में यूज होता है, आपको अच्छे से पता है। तो यहाँ पे पायरुवेट डिहाइड्रोजिनेज जो होता है, पायरुवेट डिहाइड्रोजिनेज यहाँ पे यूज हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन की बात करें यहाँ पे, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है net gain of ATP from one molecule of glucose in glycolysis. Net, जहां बात करेगा नेट तो आंसर क्या जाएगा? दो। बनता चार है लेकिन यूज दो होता है, ग्लाइकोलाइसिस इनिशिएट करने के लिए दो एटीपी यूज हो जाता है और फाइनली बनता कितना? चार। तो नेट की बात करेंगे तो कितना होगा? दो एटीपी आंसर जाएगा। तो आंसर क्या जाएगा यहाँ पे? दो एटीपी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन की हम लोग बात करें बच्चों, उसमें क्या लिख रहा है, chemiosmosis hypothesis given by Peter Michael propose the mechanism of synthesis of chemiosmotic hypothesis क्या बताता है? एटीपी का फॉर्मेशन। एटीपी का फॉर्मेशन कैसे होगा ये कौन बताता है? कीमियोस्मोटिक हाइपोथेसिस। और मैंने इसके बारे में बताया था कि मेम्ब्रेन का जो ट्रांस मेम्ब्रेन है उसमें जो प्रोटॉन का डिफरेंस है और वहीं पे जो ऑस्मोसिस होता है प्रोटॉन का सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के द्वारा, तो कीमियोस्मोटिक हाइपोथेसिस बोला जाता है वहाँ पे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, सेलेक्ट द रॉन्ग स्टेटमेंट। चार स्टेटमेंट दिया हुआ है, बोल रहा है इसमें से रॉन्ग कौन सा स्टेटमेंट है। तो पहला लिखा है when tripalmitic is use as substrate in respiration R Q is point seven. बच्चों आपको बता दूँ आर क्यू यहाँ पे फैट का, कोई भी फैट है उसका आर क्यू कितना आता है, पॉइंट सेवन आता है। नेक्स्ट जो यहाँ पे लिखा तो ये तो सही है, यहाँ पे बोल रहा है रॉन्ग स्टेटमेंट, ये तो सही है, तो ये आंसर जाएगा नहीं, रॉन्ग स्टेटमेंट हम लोग को ढूंढना है। दूसरा लिख रहा है the intermediate compound which link glycolysis with Krebs cycle is malic acid, गलत हो गया, आंसर यही जाएगा। लेकिन थर्ड नंबर फिर ऑप्शन हम लोग पढ़ते हैं, बोला one glucose molecule yield a net gain of 36 ATP molecule during aerobic respiration. One glucose molecule yield a net gain, सही बात है, ये सही है। फिर लिख रहा है one glucose molecule yield a net gain of 2 ATP molecule during fermentation, ये भी सही है। और जिसमें बोल रहा था रॉन्ग स्टेटमेंट, तो रॉन्ग बी वाला आंसर यहाँ पे क्या है, रॉन्ग है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन की हम लोग बात करें तो उस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, which of this step in Krebs cycle indicate substrate level phosphorylation. ये जस्ट अभी थोड़ी देर पहले हम लोग जो बात किए थे सक्सीनेट से सक्सिनाइल कोएंजाइम ए में जो आता है, जो जीटीपी का फॉर्मेशन होता है, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सबस्ट्रेट लेवल फास्फोराइलेशन। तो यहाँ पे क्या होगा, सक्सीनेट से सक्सिनाइल कोएंजाइम ए, तो खोजो आप, तो conversion of succinyl acid to alpha ketoglutarate गलत हो गया, conversion of succinic acid to malic acid गलत हो गया। यहाँ पे फिर क्या है, conversion of succinyl coenzyme A to succinic acid, ये सही है, और आगे conversion of malic acid to oxalic acid, ये भी गलत है। आंसर यहाँ पे क्या चला जाएगा, सी। यहाँ पे आंसर क्या जाएगा, सी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करें बच्चों, तो उसमें नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे दिया हुआ है आपको क्या बोल रहा है, in the electron transport system present in inner, inner mitochondrial membrane complex first, complex first fourth and fourth are respectively. अच्छा, ये पूछ रहा है कॉम्प्लेक्स के बारे में कि कॉम्प्लेक्स फर्स्ट कौन सा है इसमें और कॉम्प्लेक्स फोर कौन सा है, रिस्पेक्टिवली बोल दिया। तो यहाँ पे जो होता है आपको पता होना चाहिए कॉम्प्लेक्स के बारे में, कॉम्प्लेक्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। नहीं तो बच्चों कॉम्प्लेक्स के बारे में अगर आपको पता हो, जिसे मैं हल्का सा हिंट करता हूँ आपको, तब इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। कॉम्प्लेक्स फर्स्ट की जो हम लोग बात करते हैं तो कहाँ से कहाँ तक, एफ एम एन से लेके N A D H two तक, ये क्या कहलाता है, कॉम्प्लेक्स फर्स्ट। कॉम्प्लेक्स सेकेंड की अगर हम लोग बात करें, सेकेंड कॉम्प्लेक्स की अगर हम लोग बात करें तो कहाँ से कहाँ तक होता है, कोएंजाइम क्यू से लेके F A D H two तक, ये सेकेंड कहलाता है। अगर कॉम्प्लेक्स थर्ड की अगर यहाँ पे बात कर लें, थर्ड कहाँ से कहाँ तक कहलाता है, तो साइटोक्रोम बी से लेके cytochrome C one complex third कहलाता है। कॉम्प्लेक्स फोर्थ की अगर हम लोग बात करें, कॉम्प्लेक्स फोर, तो साइटोक्रोम ए यहाँ पे जो है साइटोक्रोम ए से लेके cytochrome A three complex four कहलाता है। और कॉम्प्लेक्स फिफ्थ की जो बात करें, पांचवा कॉम्प्लेक्स, तो वो क्या होता है, ए टी पी सिंथेटेज से या ए टी पी एज जो एंजाइम है, इसको कॉम्प्लेक्स फिफ्थ बोलते हैं। अब जाके इसको बनाओ, ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, फर्स्ट एंड फोर्थ, तो फर्स्ट बोले तो इसकी बात कर रहा है और फोर्थ बोले तो इसकी बात कर रहा है। मैच करा लो आंसर, अपने आप मैच कर जाएगा। फर्स्ट एंड फोर के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है, तो फर्स्ट एफ एम एन से N A D H two का बनना, तो पहला ऑप्शन दिया N A D H dehydrogenase and F A D H two, नहीं तो पहला यहाँ तक तो सही है लेकिन ये गलत है। क्यों? क्योंकि फर्स्ट और क्या बोल रहा है यहाँ पे क्वेश्चन में, चौथा, चौथा आ गया क्या है सर, ए से ए थ्री वाला कहानी कर रहा है। चौथा में जो हम लोग बात करें ए से ए थ्री वाला यहाँ पे कहानी कर रहा है, तो पहला ऑप्शन गलत है। दूसरा में देखते हैं N A D H two and N A D H dehydrogenase गलत हो गया। थर्ड नंबर अगर देखें तो N A D H dehydrogenase ये सही है, और साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज कॉम्प्लेक्स, तो कॉम्प्लेक्स बोल के ये बात साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज कॉम्प्लेक्स नहीं, ए से ए थ्री होगा, सी ऑक्सीडेज कॉम्प्लेक्स लिख दिया। अच्छा ये बहुत हद तक सही है, लेकिन चौथा देखते हैं N A D H dehydrogenase N A T P, ये गलत है, आंसर यही जाएगा, आंसर यही जाएगा। वैसे तो आपको बता दूं यहाँ पे साइटोक्रोम ज़्यादा अच्छा आंसर जाता कि N A D H dehydrogenase and cytochrome C oxidase complex दिया हुआ है, कॉम्प्लेक्स लिख दिया इसीलिए ये सही गया, नहीं तो यहाँ पे साइटोक्रोम ए से ए थ्री लिखना था या साइटोक्रोम ए की जो हम लोग बात करें ये लिखना था बच्चों, नहीं तब आंसर ज़्यादा करेक्ट होता। नेक्स्ट जो हम लोग बात करें यहाँ पे, नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे बोल रहा है aerobic respiration pathway is appropriately term. Aerobic respiration pathway को अप्रोप्रिएट टर्म हम लोग क्या बोलते हैं? कैटाबॉलिक बोलते हैं कि पाराबोलिक, तो पाराबोलिक तो आएगा नहीं, मैथ का चीज़ है। एम्फीबोलिक और एनाबॉलिक। कैटाबॉलिक मतलब होता है तोड़ना, एनाबॉलिक मतलब होता है बनाना। और रेस्पिरेशन की जो बात कर रहे हैं उसमें भी एरोबिक, तो यहाँ तोड़ना और बनाना दोनों प्रोसेस चलता है, तो एम्फीबोलिक पाथवे ज़्यादा करेक्ट आंसर है। तो एरोबिक रेस्पिरेशन पाथवे जो होता है नहीं, तो उसको एम्फीबोलिक बोला जाता है। वो इसलिए कि यहाँ पे क्या होता है, एरोबिक रेस्पिरेशन की जो बात करें तो मेन एनर्जी रिलीजिंग पाथवे जो होता है वो क्या होता है, एटीपी का फॉर्मेशन। तो यहाँ पे फॉर्मेशन हो रहा है, कहाँ होता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। और ये क्या होता है, एरोबिक रेस्पिरेशन यील्ड करता है, थर्टी सिक्स एटीपी का फॉर्मेशन कर देता है। नहीं तो ये चीज़ है। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग यहाँ पे बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन लिख रहा है एक competitive inhibitor of succinic dehydrogenase. Succinic dehydrogenase का कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर कौन है बच्चों? तो मेलोनेट, तो यही होता है, मेलोनेट ही होता है, याद रखना होता है ये चीज़, ये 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 नहीं गलत हो जाएगा। मेलोनेट जो होता है कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर इंजाइम होता है सक्सेनिक डिहाइड्रोजिनेज का। मेलोनेट बाइंड कर जाता है किससे, एक्टिव साइट ऑफ एंजाइम से। Malonate active site of enzyme से बाइंड करता है और बिना रिएक्शन किए हुए। और जैसे वहाँ पे बाइंड करेगा तो वो क्या करेगा, जो इसका सबस्ट्रेट है सक्सेनिक डिहाइड्रोजिनेज का, उससे कम्पीट करना स्टार्ट कर देगा। नहीं, कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर वाला कहानी हो जाएगा, तो वो कॉम्पिटिटिव इनहिबिट करना स्टार्ट कर देगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है लिख रहा है all enzymes of TCA cycle are located in mitochondrial matrix except one, except one. मतलब बोल रहा है सारा एंजाइम कहाँ पे लोकेटेड है, माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में रहेगा, एक को छोड़ के। फिर लिख रहा है which is located in inner mitochondrial membrane, कहाँ पे रहेगा, तो इनर मेम्ब्रेन में रहता है। In eukaryote and in cytosol in prokaryote, eukaryote में इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में और प्रोकार्योट में साइटोसोल में रहेगा। This enzyme बच्चों सक्सेनिक डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम है जो इनर मेम्ब्रेन से अटैच रहता है। जितना भी एंजाइम है टीसीए साइकिल का, बोले तो क्रेब साइकिल का, सब का सब माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में प्रेजेंट रहता है except succinic dehydrogenase. Succinic dehydrogenase जो होता है ये टाइटली बाउंड होता है इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन से यूकार्योटिक सेल में, और प्लाज्मा मेम्ब्रेन से बाइंड रहता है कहाँ पे, प्रोकार्योटिक सेल में। तो प्रोकार्योटिक की बात करेंगे तो उसके प्लाज्मा मेम्ब्रेन से, और यूकार्योटिक से के रिलेशन में बात करें हम लोग तो माइटोकॉन्ड्रिया का इनर मेम्ब्रेन से ही टाइटली बाउंड रहता है। नेक्स्ट की जो हम लोग बात कर रहे हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन में लिख रहा है यहाँ पे, how many ATP molecules would maximally be generated from one molecule of glucose if the complete oxidation of one molecule of glucose to carbon dioxide and water yield 686 kilocalorie and the useful chemical energy available in the high energy phosphate bond of 1 mole of ATP is 12 kilocalorie. नहीं, यहाँ पे जो बोल रहा है बच्चों कि यहाँ पे क्या है कि 12 किलो कैलोरी एनर्जी है 1 मोल ऑफ ये, और यहाँ पे यील्ड कितना 686 किलो कैलोरी एनर्जी की बात कर रहा है। देखो ये क्वेश्चन को फिर से पढ़ते हैं, क्या बोला, how many ATP molecule would maximally be generated from one molecule of glucose. One molecule of glucose हमको जनरेट करना है मैक्सिमम एटीपी। फिर यहाँ कंडीशन दे रहा है if the complete oxidation of one molecule of glucose to carbon dioxide and water yield 686 kilo calorie and the useful chemical energy available in the high energy phosphate bond of one mole is 12 kilo calorie. भागा दे दो इसको, अगर हम लोग भागा दें 686 में 12 से, तो काट के देखो 12 से भागा दे हुए तो यहाँ पे 57 आ जाएगा, 57 आंसर 57 जाएगा। Next, chemiosmotic theory of ATP synthesis in the chloroplast and mitochondria is based on. Chemiosmotic synthesis किस पे बेस्ड है? अभी थोड़ी देर पहले बताया कीमियोस्मोटिक सिंथेसिस जब भी बोलेगा प्रोटॉन ग्रेडियंट की बात करता है, नहीं, और मेम्ब्रेन के अक्रॉस बात करेगा, मेम्ब्रेन के अक्रॉस बात करेगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पे क्या लिखता है कि in glycolysis electron are remove by, electron को कौन रिमूव कर रहा है? तो इलेक्ट्रॉन को कौन रिमूव करेगा? N A D, N A D यही पकड़ता है ग्लाइकोलाइसिस में और क्या बना देता है? N A D H, N A D H बनाता है बच्चों। तो बोल रहा है कि ग्लाइकोलाइसिस में जो ऑक्सीडेशन होता है इलेक्ट्रॉन का, तो उसमें एन ए डी प्लस जो है नहीं, वो कन्वर्ट हो जाता है एन ए डी एच में। ऑक्सीडेशन जो होता है उसका तो कन्वर्ट हो जाता है एन ए डी एच में। कहाँ पे होता है? तो ऑक्सीडेशन जो होता है ग्लिसरेल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट को कन्वर्ट कर देता है किसमें? वन थ्री बीस फास्फो ग्लिसरेट में, वन थ्री बीस फास्फो ग्लिसरेट में। और वहीं पे दो मॉलिक्यूल, एक कंप्लीट ग्लूकोज मॉलिक्यूल की बात करें तो उसमें दो ठो N A D H two का फॉर्मेशन होगा। नहीं तो ये चीज़ हो गया यहाँ तक। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग जो बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है यहाँ पे dough kept overnight in a warm place become soft and spongy due to. नहीं, यहाँ पे बोल रहा है जो स्पंजी हो जाएगा क्यों, तो पक्का है वो क्या हो जाता है, फर्मेंटेशन। डाउट कैप्ट बोले तो, अ, आटा को जो हम लोग गूँथ के रख लेते हैं ओवरनाइट वार्म प्लेस पे छोड़ दो, वो स्पंजी हो जाता है। स्पंजी किसके कारण होता है? तो उसमें फर्मेंटेशन स्टार्ट हो जाता है, इसके कारण होगा। नहीं।
डाउट के फर्मेंटेशन के कारण होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन की हम लोग बात करें बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है इन अल्कोहलिक फर्मेंटेशन, अल्कोहलिक की बात कर रहा है, नहीं अल्कोहलिक फर्मेंटेशन चार स्टेटमेंट दिया है, देखते हैं कौन सा स्टेटमेंट इसमें लगेगा। लिख रहा है इन अल्कोहलिक फर्मेंटेशन पहला number triose phosphate in the electron donor while acetaldehyde is the electron acceptor. बात तो सही है, लेकिन अगला देखते हैं, triose phosphate is electron donor while the pyruvic acid is electron acceptor, नहीं एसिटल्डिहाइड एक्सेप्टर होगा। There is no electron donor, गलत हो गया। Oxygen G N is the electron acceptor, नहीं ये पहला आंसर चला जाएगा यहाँ, ट्रायोज फॉस्फेट ये इलेक्ट्रॉन डोनर होगा और उधर क्या होगा इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर की से रिलेटेड हम लोग बात करेंगे। बच्चों यहाँ तक जो बनाया ये पार्ट फर्स्ट, ये जो 32 क्वेश्चन का पार्ट फर्स्ट है, इसके बाद आगे मैं बनाऊंगा पार्ट सेकेंड, उसको भी देखना न भूलना, न भूलना, क्योंकि उसमें भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन सब मैं लेके आऊँगा बहुत ही जल्द। तो मिलते हैं पार्ट सेकेंड में, तब तक के लिए थैंक यू।